अभी हम सांस के क्रिया इससे BP का क्या रिलेशन है अलकलाइन का और एसिड का तिक है सारे लोग ऐसे कीजिए आथ अपने आगे इस पतार अभी ऐसे मूँ को लेंगे और अंदर से हवा मारी है अभी देखिए इस पतार अभी ऐसे मूँ को करेंगे अगर हम थंडी सांस निकालेंगे थंडी सांस निकालेंगे तो क्या होगा बीपी जिसका लो रहता है उसका बीपी नौर्मल आएगा ठीक है और अगर हम गरम थंडी सांस निकालेंगे गरम तो वीपी हाई जिसका रहता है वो दुनिया का सबसे बेस्ट तरीका ये ये निरो तरफी नहीं खोजाए इसको हजारों लाखों पेशेंट के उपर इसकी हमारे परमपुज गुरुजी ने खोज करी है उन्होंने पाया कि अगर हम ठंडी सांस चोड़ रहें तो लो वीपी वाला व्यक्ती ठीक हो जाता है वीपी उसका तुरंद नौर्मल हो जाता है और अगर गरम सांस चोड़ता है इ देखें बीस बार हम कर सकते हैं बीस बार लाश्ट ज्यादा नहीं अगर आपको लगता है कि अगर हम ज्यादा कर रहे है ज्यादा कर रहे है तो इंसान का ज्यादा बीपी हाई है वो बहुत ज्यादा डाउन भी जा सकता है और जो लो बाला है वो बहुत ज्यादा हाई भी तो अल्कलाइन निकल रही है अल्कलाइन और एसिड दिखो दुनिया बगवान अरधनारीश वथ देखते हैं सभी ने अरधनारीश वथ क्या है आधी काली और आधी सफिद काला है और वाईट है अल्कलाइन का है तो यह जो करिया है एसुड और लकंलाइन बोडी का एसुड और अलकलाइन जब बतायागे है